हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल AKSHI LAKSHYA में। दोस्तों आप पढ़ रहे हैं रीजनिंग और रीजनिंग में disha parikshan पढ़ रहे हैं, यानी कि डायरेक्शन टेस्ट के बारे में। दो तीन क्लासें, चार क्लासें हो चुकी हैं। अगर अभी तक आपने उसको नहीं देखा है, थोड़ा सा बेसिक हमने उसमें बताया है। मैं ये बात पहले हर एक वीडियो में आपको बताता हूं ताकि आपको जो बेसिक है वो क्लियर हो जाए, क्योंकि जब तक बेसिक नहीं क्लियर रहेगा तब तक कुछ पढ़ने से कोई मतलब है नहीं। ठीक है, अभी बेसिक वाली क्लास हो चुकी है, अभी अभ्यास प्रश्न लगा रहे हैं। क्या लगा रहे हैं भैया? अभ्यास प्रश्न लगा रहे हैं। ठीक है, चलिए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं जो भी क्वेश्चन मैं यहाँ पर कराऊंगा सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछे जाएंगे वो क्वेश्चन और पूछे गए हैं। ठीक है, वैसे ही क्वेश्चन सेम पैटर्न पे आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा। बहुत ही आराम चलेंगे भैया, ठीक है, बहुत ही आराम चलेंगे। दिशा के बारे में पूरी जानकारी आपको देंगे। अगर आपको क्वेश्चन आ रहा है कमेंट बॉक्स पूरा भर दीजिए, आपका कमेंट हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है, हर एक कमेंट आपका हम चेक करते हैं, देखते हैं कौन सा उत्तर किसने दिया है। ठीक है, चलिए देखते हैं क्वेश्चन। और क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कहने से पहले इसको थोड़ा सा छोटा करके ऊपर लगा देते हैं। लीजिए भैया, ऊपर लग गया है, गुस्सा मत होइएगा। ठीक है, चलिए हंसते खेलते हुए बहुत ही आराम से इस क्वेश्चन के क्वेश्चन को करेंगे। ठीक है, पहले कुछ हमारे दोस्त नए जुड़े होंगे, ठीक है भैया, भागिएगा नहीं, बस यहीं तक आपका हमारा साथ नहीं भैया, पढ़ने आए हैं, थोड़ा सा सावधानी से स्थिर होकर एक जगह पे पढ़िए। ठीक है, चलिए मैं आपको पहले दिशा के बारे में बता दे रहा हूं। आपके लिए क्लास नई है, फिर भी आप देखिए, इसी क्लास में आप सीख जाएंगे। अभ्यास प्रश्न लगाना, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको लगाना। पहले तो मैं दिशा के बारे में आपको बता दे रहा हूं, ना जाएगी ना मान रही है, चलिए कोई बात नहीं, लीजिए मैं फिर से थोड़ा सा इधर बना के आपको बता रहा हूं। कुछ इसी तरीके से आपका डायग्राम बनता है। अब इसमें कौन सी दिशा किधर रहती है ये आपको बताना है। अगर आप नहीं बता रहे हैं, चलिए भैया गुस्सा मत होइए, मैं बता दे रहा हूं। ठीक है, लीजिए, ऊपर क्या होता है मैंने आपको बताया है, ऊपर होता है उत्तर। भैया आप भी जो हमारे पुराने स्टूडेंट होंगे वो पक गए होंगे एकदम से उत्तर और दक्षिण सुनते सुनते। ठीक है, अगर पक गए हैं तो आप परेशान मत होइए, आप उस डायग्राम को दिमाग में बनाइए। ठीक है, चलिए नीचे क्या होता है, दक्षिण होता है भैया, ये नीचे दक्षिण हो गया हमारा। और इधर क्या होता है, तो इधर होता है पूर्व। और इधर कौन सी दिशा भैया, तो पश्चिम होती है। ठीक है, पश्चिम होती है। एक मिनट, थोड़ी सी आवाज जा रही होगी। सर सर ठीक है, अब आवाज आपको क्लियर जा रही होगी। ठीक है, ये आपकी चारों दिशा है। थोड़ा सा होता रहता है, क्लास भरी है पीछे, कुछ वहां पे बच्चे बैठे हैं तो शोरगुल करते हैं। चलिए अब आपको क्लियर दिख रहा होगा। आगे बताते हैं, क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है भैया, थोड़ा और छोटा कर दें। अभी तक आपने इसका आंसर भी कमेंट बॉक्स में दे दिया होगा और आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। कह रहा है राम किसी दिशा में चलना प्रारंभ करता है। कौन सी दिशा है हमको नहीं पता, लेकिन किसी दिशा में चलना प्रारंभ करता है। ठीक है भैया, चला दो। राम जब चलना ही चाह रहा है, मान लेते हैं। लीजिए और छोटा कर दें भैया इसको। हाँ, साइड में आ गया। ठीक है, अब यहां पर चलाते हैं उसको, राम को हम यहां पर चलाते हैं। कह रहा है राम किसी दिशा, मान लेते हैं इसी पॉइंट से राम चलना स्टार्ट करता है और दिशा कौन सी, हम यही दिशा मान लेते हैं। आप किसी भी दिशा में उसको चला सकते हैं। ठीक है, वह 40 मीटर चलने के पश्चात दाएं मुड़ता है। कितना भैया, 40 मीटर। 40 मीटर, ये इतनी दूरी 40 मीटर हो गई। ठीक है, 40 मीटर चलने के पश्चात कहां जाता है भैया, दाएं मुड़ता है। देखिए लिखा है पश्चात दाएं मुड़ता है और कितना जाता है, 20 मीटर। कितना भैया, 20 मीटर जाता है। ठीक है, लीजिए दाएं मुड़ेगा, आपको पता है ऐसे जा रहा था बंदा, कैसे जा रहा था, ऐसे जा रहा था। दाएं मुड़ेगा कहां जाएगा, नीचे जाएगा। बहुत ही आराम से लगाएंगे क्वेश्चन को, जाइएगा नहीं आप। ठीक है, और कितना जाएगा, 20 मीटर। लीजिए 20 मीटर इतनी दूरी मान लेते हैं, 40 ये है तो 20 इतना मान लेते हैं। कितनी दूरी हो गई, 20 मीटर हो गया। इतनी बात क्लियर है। आगे पढ़ते हैं। वह फिर बाएं मुड़का, बाएं मुड़ता भैया, कहां मुड़ता है, बाएं मुड़ता है और कितना, 25 मीटर चलता है। लीजिए भैया, ऐसे नीचे जा रहा था, कैसे, ऐसे नीचे जा रहा था, बाएं मुड़ेगा। मान लीजिए आप ऐसे नीचे जा रहे हो और आप बाएं मुड़ जाएं, मतलब इस दिशा में। ये कौन सी दिशा, पूरब दिशा। पूरब दिशा में कितना जाएगा भैया, 25 मीटर। ये इतनी दूरियां कितनी है, 20 मीटर। 25 थोड़ा सा ज्यादा होगा। लीजिए ये हो गया आपका 25 मीटर। इतनी बात क्लियर है? हाँ, क्लियर भी होनी चाहिए। वह पुनः बाएं मुड़ता है, मतलब 25 मीटर चलने के बाद में एक बार और बाएं मुड़ता है। लीजिए भैया, एक बार इसको और बाएं घुमा देते हैं। ठीक है, हाँ, पुनः बाएं मुड़ता है, मतलब इस दिशा में। ये कौन सी दिशा, उत्तर दिशा। कौन सी दिशा भैया, उत्तर दिशा। ठीक है, बाएं मुड़ता है और चलना प्रारंभ करता है। लीजिए इसी दिशा में चलना प्रारंभ कर दिया है, अभी रुका नहीं है भैया। ठीक है, यदि उसकी अंतिम दिशा पूरब, मतलब क्या कह रहा है, घुमा दिया, आप मत घूमिएगा, ये पूरा क्वेश्चन ही घुमा दिया, डायग्राम वायग्राम की ऐसी तैसी कर दिया एकदम। क्या कह दिया कि अगर उसकी अंतिम दिशा कौन सी थी, पूरब थी, मतलब अब ऊपर जा रहा है, इसको कौन सी दिशा कह दिया, वो वो कह दिया पूरब। पूरब कहें चाहे पूर्व कहें, एक ही बात है, ठीक है। पूरब की ओर, ठीक है, अंतिम दिशा पूरब की ओर थी। तो क्या कह रहा है, आरंभ में किस दिशा में चलना प्रारंभ किया था, शुरुआत में कौन सी दिशा में चला था, आपको ये बताना है, ठीक है। लीजिए, अंतिम दिशा क्या हो गई, ऐसे पहले आप यहीं पे एक डायग्राम बना देंगे, ठीक है। ऐसे यहाँ पे एक प्लस का आइकन बनाएंगे, ठीक है। ऊपर वाली दिशा क्या, पूरब, ऊपर वाली दिशा क्या हो गई अब इसके अकॉर्डिंग भैया रियल डायग्राम ये है आपका, लेकिन क्वेश्चन के हिसाब से क्या कह रहा है, जो ऊपर वाली दिशा है ये आपका पूरब है। इतनी बात क्लियर, आपको पता है पूरब के जस्ट अपोजिट क्या, पूरब के जस्ट अपोजिट क्या, पश्चिम। तो यहां क्या हो जाएगा भैया, पश्चिम। क्या हो जाएगा भैया, पश्चिम हो जाएगा। समझ में आ रहा है? हाँ, आना भी चाहिए भैया। लीजिए, जिसके चक्कर में आप छोड़ के जा रहे हैं क्लास ना, वो आपका साथ नहीं देगी, ठीक है। जो भी मैसेज आ रहा है आप उसको छोड़ दीजिए अभी, बाद में इत्मीनान से आप जाइएगा, बात करिएगा, बहुत मौका मिलेगा, ठीक है। अभी क्या माँ बाप ने आपको भेजा है पढ़ने के लिए और आप क्या कर रहे हैं वो आपको पता है। अगर आपको ज़्यादा, अगर आपको ज़्यादा घमंड हो गया है कि हमारे पास इतनी लड़कियां हैं और हम लड़कियों को घुमा रहे हैं, तो एक बार अपने माँ बाप का चेहरा देखिए, उ-, उन्होंने आपको किस तरीके से आपको वहाँ तक भेजा है, इस लायक किया है कि आप अभी हमारी क्लास देख रहे हैं। आपके हाथ में एक नौ गुणे सोलह का जो है फ़ोन है आपके हाथ में और आप उसमें हमको देख पा रहे हैं, ठीक है। आपने, आपके माँ बाप ने आपको इस लायक किया है कि आप एक फ़ोन ले सकते हैं, तो आप उसका सही यूज करिए और हमारी क्लास को इत्मीनान से देखिए, ठीक है। नीचे क्या हो गया, पश्चिम हो गया भैया, ठीक है, नीचे पश्चिम हो गया। इधर कौन सी दिशा होगी, अब देखिए पूरब यहाँ पहुंचा तो पहुंचा कैसे, अब भैया यहाँ पूरब पहुंचा तो पहुंचा कैसे, इसकी दिशा यहाँ पे थी, यहाँ से ये यहाँ कैसे पहुंचा। जब तक ये 90 डिग्री घूमेगा नहीं तब तक यहाँ नहीं पहुंच सकता। अब यहाँ से, यहाँ से किधर गया, 90 डिग्री गया, वो भी किधर, बाएं घूमा, ठीक है। तो मतलब यहाँ कौन सी दिशा थी, दक्षिण थी। अब दक्षिण की जगह पे पश्चिम आ गया है, मतलब ये यहाँ पे घूमा और यहाँ वाली दिशा यहाँ पर घूम के आएगी और यहाँ वाली यहाँ पर पहुंची, ऐसे ही ये वाली यहाँ पर। यहाँ क्या था पहले, उत्तर था, क्या था, उत्तर, तो उत्तर आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है, ये हो जाएगा उत्तर, ठीक है। अब यहाँ पर कौन सी दिशा थी, पश्चिम, तो पश्चिम यहाँ पर घूम के आ गया, इसमें कोई दो राय नहीं, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर क्या था, दक्षिण था भैया। अब दक्षिण कहाँ जाएगा, दक्षिण यहाँ जाएगा, तो यहाँ पर क्या लिख दें, दक्षिण।
आपको इसको घुमाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। अगर आप पहचान जाएंगे कि ये उत्तर है, आपको अगर एक दिशा मिल गई तो दूसरी दिशा आप निकाल सकते हैं। ये उत्तर हो गया, ठीक है, उत्तर के जस्ट अपोजिट आपका दक्षिण हो जाएगा। इतनी बात क्लियर हो गई होगी। आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, अंतिम दिशा उसकी पूरब थी, मतलब पूरब थी। आरंभ में किस दिशा में चलना प्रारंभ किया था, ये इसकी शुरुआती दिशा ये थी। ये कौन सी दिशा है भैया? लीजिए थोड़ा सा काट पीट के इसको छोटा कर दे। नहीं भैया, नहीं ना आ पाएगा ये पूरा, ठीक है। अब यहीं पे क्या बता क्या बताना है आपको, ये किस दिशा में चलना प्रारंभ किया था, उसकी ये वाली दिशा कौन सी थी, आपको इस डायग्राम के हिसाब से बताना है, उसको भूल जाइए आप, ठीक है। इस डायग्राम के हिसाब से कौन सी दिशा थी, तो आप क्या कहेंगे, दक्षिण थी भैया। कौन सी दिशा थी? दक्षिण। देखिए इधर ही तो जा रहा था, किधर? इधर ही तो जा रहा था। ये कौन सी दिशा? दक्षिण। ऑप्शन कहाँ है? लीजिए ऑप्शन है, अगर आप क्वेश्चन सही लगाएंगे तो आंसर भी आपको मिलेगा, ठीक है। ये आपका हो जाएगा राइट आंसर, क्या? दक्षिण हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे का क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आ गया आपके सामने, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर आप देंगे। वैसे हम कहते तो हैं सारे क्वेश्चन में, लेकिन सारे क्वेश्चन का आंसर आपको हम बताते हैं, करके दिखाते हैं। क्या कह रहा है, यदि यदि ए बी के दक्षिण में, लीजिए भैया ये पैटर्न चेंज हो गया और पूछा गया है भैया S S C tenth plus two में, ठीक है। क्या कह रहा है, यदि ए बी के दक्षिण में, लीजिए कौन दक्षिण में, क्वेश्चन को पढ़िए, ए बी के दक्षिण में, मतलब दक्षिण में कौन है, दक्षिण में कौन है, यहीं पर मेन खेला यहीं पर है, ठीक है भैया। ए जो है दक्षिण में है किसके, बी के। अगर बी यहां पर है तो ए कहां पर रहेगा, बी के दक्षिण में, मतलब दक्षिण दिशा कौन सी, नीचे वाली। नीचे कौन रहेगा, बी रहेगा, ए रहेगा भैया, ए, ठीक है। फिर से पढ़ते हैं, यदि ए बी के दक्षिण में, यदि ए जो है बी के दक्षिण में, लग रहा है आपको दक्षिण में है, नहीं लग रहा है तो लगा दे रहे हैं। ऊपर क्या, उत्तर, दक्षिण, पूरब और पश्चिम, इतनी बात क्लियर, ठीक है। क्या कह रहा है, यदि ए बी के दक्षिण में, मतलब दक्षिण में है कौन, ए है, किसके है, बी के। अगर बी यही पॉइंट मानते हैं यहीं पर, यहीं से, तो नीचे कौन सी दिशा, दक्षिण है। दक्षिण में कौन, ए है, किसके, बी के दक्षिण में कौन, ए। चलो इतनी बात क्लियर, आगे पढ़ते हैं। तथा सी बी के पूरब में, मतलब सी जो है बी के पूरब में, बी के पूरब में कौन, सी। ऐसे निकालेंगे, क्वेश्चन का लैंग्वेज पकड़ेंगे, क्या कह रहा है, क्या कह रहा है, सी बी के पूरब में, मतलब बी के पूरब में कौन, तो सी।
लीजिए सी रख दिए, क्लियर। पूरब वही तो दिशा है। अब बी का पूरब क्या? पूरब ये, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। और डी सी के दक्षिण में, डी जो है सी के दक्षिण में, मतलब सी के दक्षिण में कौन? डी। कौन भैया? डी। यही क्वेश्चन का लैंग्वेज आप पकड़िए, मैं बार बार कह रहा हूं, डी सी के दक्षिण में, मतलब सी के दक्षिण में कौन? सी के दक्षिण में डी। और दूरी, जब तक आपको दूरी ना दिया जाए तब तक आप दूरी बराबर मानेंगे। इतनी बात क्लियर हो गई। लीजिए कह भी दिया बराबर दूरी पर है, तो हम लगभग सारी दूरियां जो है बराबर ही लिए हैं। इतनी बात क्लियर। आगे क्या कह रहा है, तो बी के दक्षिण पूर्व में कौन? बी के मतलब इसके दक्षिण पूरब में कौन? इसके दक्षिण पूरब में पहले आप निकालिए दक्षिण पूर्व है कहां पर। आपको पता है ये पूरब है और ये दक्षिण है, इसके बीच वाली दिशा हो जाएगी दक्षिण पूर्व। इतनी बात क्लियर। हाँ, दक्षिण पूर्व मतलब यहीं पर अगर हम पॉइंट बनाएंगे, यहीं पर अगर हम पॉइंट बनाएंगे, मान लेते हैं बी यहां पर था, बी यहां पर था, बी को अगर यहां पर बैठा देंगे, अब बी यहीं से देखेगा, मतलब इस वाली दिशा में, इस वाली दिशा में कौन? डी दिख रहा है। इसको आप यहां पर लगाएंगे, यहां पर, ठीक है, यहां पर। अब ऐसे देखेंगे तो कौन आ रहा है? डी आ रहा है। कौन आ रहा है भैया? डी आ रहा है। इसको साफ करते हैं, यहीं पे बताते हैं आपको, नहीं तो आप इसी में घूम जाएंगे। क्या कह रहा है? बी के दक्षिण पूर्व में कौन? यहीं से देखेंगे बी के दक्षिण पूर्व में कौन दिख रहा है? डी ही तो दिख रहा है, यही तो दिख रहा है। इस वाली दिशा में कौन सा यहां पर है? डी ही तो है। कौन है भैया? डी है। तो ऑप्शन हमारा क्या सही होगा? डी सही होगा। आंसर क्या होगा हमारा? डी ही सही होगा। ठीक है, इतनी बात क्लियर समझ में आई? ठीक है, समझ में आना चाहिए भैया। इसका स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हैं आप। लीजिए इसको थोड़ा बड़ा कर दे रहे हैं अगर आपको नहीं दिख रहा है तो। हाँ, क्लियर दिखा? समझ पाए कि नहीं समझ पाए? अगर ना समझ पाए हो तो आप कमेंट करिए, पूरी वीडियो आपके लिए हम फिर से बनाएंगे, आप ही के लिए हम यहाँ पर काम कर रहे हैं। ठीक है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए हैं तभी आप हमको देख पा रहे हैं, नहीं फिर भी अगर आप देख रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप कर दीजिए अभी, क्योंकि ऐसी ही वीडियो पड़ेगी, आपको रीजनिंग का एक भी चैप्टर नहीं छोड़ा जाएगा, सारा चैप्टर कराया जाएगा। ठीक है, ए टू जेड आपके एग्जाम में जहां जहां से क्वेश्चन आते हैं हम वहां वहां से क्वेश्चन लाएंगे, लाएंगे आपके लिए। ठीक है, और क्वेश्चन एग्जाम में, हाँ भैया ये क्वेश्चन आ गया है। क्या कह रहा है? वाई यक्स के पूरब में है। लीजिए यहां पर जो वाला खेला गया है, जो और और में गलत कर देते हैं आप, क्या गलत कर देते हैं। कह रहा है इसको और ऊपर लगा दें, लीजिए क्या कह रहा है? वाई यक्स के पूरब में है। वाई जो है किसके पूरब में है? यक्स के। यक्स यहां पर रख देते हैं, लीजिए, यक्स के पूरब में कौन? वाई। यक्स के पूरब में कौन? वाई। ठीक है, रख दिए हम। आगे क्या कह रहा है? जो जेड के उत्तर में है, जो का मतलब क्या? एक्स की वाई, एक्स की वाई, एक्स भैया क्या? यक्स। अगर जो आए तो हमेशा दूसरे वाले के लिए, जो यहां पर है नीचे, यहां पर मतलब सेकंड नंबर पर जो आता है उसके लिए जो हमेशा प्रयोग होता है। जो का मतलब कौन? ये दूसरा वाला, ठीक है, दूसरा वाला, ठीक है। क्या कह रहा है? जो जेड के उत्तर में है, कौन? जेड के उत्तर में कौन? एक्स। जेड, अगर जेड यहां पर बैठेगा तभी तो इसके उत्तर में एक्स होगा। हाँ ठीक है। आगे क्या कह रहा है? यदि पी जेड के दक्षिण में है, जेड के दक्षिण में कौन? जेड के दक्षिण में कौन? पी। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। अब क्या कह रहा है? अब आगे क्या कह रहा है? वाई, वाई की किस दिशा में पी होगा? वाई की किस दिशा में, वाई की किस दिशा में पी होगा? आप बताइए, वाई की अगर यहां से हम देखें किस दिशा में पी है, पी किस दिशा में है भैया? यहां पर आप बताएंगे, यहीं से अगर देखेंगे तो ये कौन सी दिशा है? वाई की कौन सी दिशा है ये? दक्षिण पश्चिम। क्या है भैया? दक्षिण पश्चिम आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इतनी बात क्लियर आई, इतनी बात क्लियर समझ में आना भी चाहिए। चलिए पूरा घूम गया, हाँ ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अभ्यास प्रश्न कर रहे हैं तो थोड़ा तो वक्त लगेगा, आप इसका टाइप समझ चुके हैं, अगर आपको आ रहा है तो आप इसको अपने आप से लगाने का प्रयास करेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन क्या कह रहा है। हाँ अब ठीक है, क्या कह रहा है? ए बी सी डी और ई पड़ोसी हैं, फिर से वही खेला हो गया। ठीक है, आप क्वेश्चन कट रहा है क्या भैया? अब ठीक है, हाँ चलिए आप बताएं, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया करिए, ठीक है, कि हमको नहीं दिख रहा है, तभी तो हम सेट करेंगे। चलिए कोई बात नहीं। क्या कह रहा है? पड़ोसी हैं, ए सी से 200 मीटर दूर उत्तर पश्चिम में है। ए जो है, ए जो है किससे? ए जो है सी से दूर उत्तर पश्चिम में है। सी से दूर, पहले यहां डायग्राम उत्तर पश्चिम वाला बना लेते हैं। ये बन गया आपका रियल डायग्राम, क्या? उत्तर दक्षिण, पूरब और पश्चिम। इतनी बात क्लियर। इससे अगर बीच का पार्ट निकालेंगे, इसकी उपदिशा बनाएंगे तो क्या हो जाएगा? ये आपका उत्तर है, पूरब है, तो हो जाएगा उत्तर पूर्व। ठीक है, इसके बीच की दिशा क्या हो जाएगी? दक्षिण पूर्व।
इसके बीच की दिशा क्या हो जाएगी? दक्षिण पश्चिम। इसको आपको बनाना पड़ेगा, चाहे आप अपने कॉपी में बनाइए चाहे अपने दिमाग में बनाइए, ठीक है। दिमाग में बनाएंगे ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये उत्तर है, ये पश्चिम है, क्या हो जाएगा? उत्तर पश्चिम। इतनी बात क्लियर हो गई। आगे क्या कह रहा है? ए सी से 200 मीटर दूर उत्तर पश्चिम में है। उत्तर पश्चिम मतलब यही तो हुआ, इधर कौन है? ए है। सी से मतलब अगर सी यहां पर कहीं बैठेगा तभी तो इसके उत्तर पश्चिम में होगा। कौन? ए। आगे देखते हैं, और कितनी दूरी पर है? 200 मीटर, ठीक है। आगे देखते हैं क्या कह रहा है। बी का निवास सी से 200 मीटर दूर दक्षिण पश्चिम में। किधर? दक्षिण पश्चिम, मतलब यही तो है दक्षिण पश्चिम। किसका निवास है भैया? किसका निवास? बी का निवास। और कितनी दूरी पर? 200। जितनी दूरी ये उतनी ही दूरी ये। दक्षिण पश्चिम मतलब यहीं कहीं तो होगा, यहीं कहीं, यहीं कहीं क्या होगा? दक्षिण पश्चिम। और कौन है? बी है। बी को भी लिख दे रहे हैं। आगे क्या कह रहा है? डी सी से 200 मीटर दूर दक्षिण पूरब में। अगर सी से दूर कहां पर? दक्षिण पूरब में। दक्षिण पूरब आपको पता है कौन सी दिशा? ये वाली दिशा। कौन सी? ये वाली दिशा में। इसमें इस दिशा में कौन है? डी है। मतलब यहां से इधर जाएंगे तभी तो आपको मिलेगा। कौन मिलेगा इधर? इधर कौन मिलेगा भैया? दक्षिण पूरब है कौन यहां पर? दक्षिण पूरब में डी है। कौन है भैया? डी है। इसको थोड़ा ऊपर कर दें। हाँ अब ठीक है, हाँ क्लियर दिख रहा होगा। क्या कह रहा है? आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन आगे पढ़ते हैं। यहां तक आपका क्लियर हो चुका है कि दक्षिण पूरब में रहता है, कौन रहता है? डी रहता है। इतनी बात क्लियर है। और ई का घर जो है सी से 200 मीटर दूर उत्तर पूरब में। उत्तर पूरब यही तो हुआ। है कौन उत्तर पूरब में? है कौन? कौन है भैया? ई है। किससे दूर है? किससे दूर उत्तर पूरब में है? उत्तर पूरब में दूर सी से है। मतलब इधर कौन है? ई है। कौन है भैया? ई है, ठीक है। और सबके बीच की दूरी दो दो सौ मीटर दी है, तो हम सबके बीच की दूरी दो दो सौ मीटर रख दे रहे हैं, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई। आगे क्या कह रहा है? 200 मीटर दूर उत्तर पूरब दिशा में है, हाँ हमने रख दिया उसको। आगे कह रहा है ई के दक्षिण दिशा में कौन रहता है? भैया ई के दक्षिण दिशा में कौन रहता है आप बता दीजिए। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आपको देख के सिर्फ बताना है। ई के दक्षिण में कौन? ये यहां पर, ये यहां पर, ये यहां पर। आपको पता है जब ये दिशा बराबर है, ये भी बराबर, ये भी बराबर, ये भी बराबर, नीचे क्या आपका नीचे हो गया दक्षिण, ई के दक्षिण में क्या हो गया? डी। आपको यहां पर पता है नीचे क्या होता है? दक्षिण होता है। ऊपर क्या होता है? उत्तर होता है। अगर ई से हम ऐसे बनाएंगे, ई पर ऐसे बनाएंगे तो नीचे क्या?
दक्षिण। नीचे क्या? दक्षिण। दक्षिण में भैया कौन? डी है। कौन है? डी है। डी मेरा सही आंसर हो जाएगा। समझ में आया इतना? देखिए भैया पूछा गया था भैया, एसएससी में पूछा गया था, ठीक है। ई के दक्षिण में कौन? ई के दक्षिण दिशा में कौन रहता है? तो डी रहता है। इतनी बात क्लियर? हाँ क्लियर भी होनी चाहिए। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आपको समझना है बस, स्थिर होकर आप देखिए क्या कह रहा है। पी क्यू आर और एस कैरम खेल रहे हैं। क्या खेल रहे हैं भैया? कैरम खेल रहे हैं। लीजिए खेलो कैरम भैया, जिंदगी कैरम खेलो। यहां पर हम कैरम पहले बना दें, ये हो गया आपका कैरम। कुछ इसी तरीके से आपका कैरम का जो है स्लॉट रहता है, ठीक है। एक आदमी यहाँ पर बैठता है, कोई मान लीजिए अगर आप अपनी गर्लफ्रेंड के साथ खेल रहे हैं तो वह यहाँ पर हो जाएगी और यहाँ पर हो जाएगी उसकी फ्रेंड, यहाँ पर आप बैठ जाएंगे और यहाँ पर आपके जो फ्रेंड रहेंगे वो, ऐसे चार लोग बैठ के खेलते हैं, ठीक है। क्या कह रहा है, पी क्यू और आर, मतलब पी क्यू आर और एस कैरम खेल रहे हैं। मान लेते हैं चार लोग खेल रहे हैं। पी जो है आर और एस क्यू साझेदार है, मतलब पी और आर दोनों साथी हैं, दोनों एक में रहकर खेल रहे हैं, और एस और क्यू दोनों एक में रहकर खेल रहे हैं, ठीक है, मतलब साझीदार हैं, एक में खेल रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर चाहे जहां बैठाएंगे, अभी आप कार्यक्रम देखिए इसको क्या कैसे कहाँ बैठ रहा है। उसके बाद में एस जो है आर के दाईं ओर बैठा है, एस जो है आर के दाईं ओर। अगर आर को यहाँ पर बैठाएंगे, आर को यहाँ पर बैठाएंगे तो यस कहाँ बैठेगा? यहाँ पर बैठेगा। लेकिन क्वेश्चन आगे पढ़ते हैं, जो पश्चिम की ओर मुख करके बैठा है, कौन पश्चिम की ओर मुख करके बैठा है? मैंने बताया जो आएगा तो सेकंड वाला। बैठा कौन है? आर बैठा है। आर किधर बैठा है? पश्चिम की ओर। पश्चिम दिशा कौन? ये भैया, अरे बाबू समझो, पश्चिम दिशा कौन सी? ये हो गया आपका पश्चिम, ये आपका हो गया उत्तर, ये पूरब और ये दक्षिण, ठीक है। पश्चिम की ओर कौन बैठा है मुख करके? आर बैठा है। कौन कौन बैठा है भैया? आर बैठा है। अब यहां से आपकी मोहनी को हटाते हैं और जो कह रहा है उसको बैठाते हैं। पूरा सेलेक्ट हो गया। हमको यही इतना लेना है। कितना भैया? भैया भाव लीजिए, इसको हम हटाएंगे। हाँ अब ठीक है, इसको बीच में लाते हैं। सर ये तो आ नहीं रहा है, ना माने गए।
आपकी मोहिनी जो है, आपकी गर्लफ्रेंड आने के लिए तैयार नहीं। चलिए कोई बात नहीं, वहीं पर रहने दे रहे हैं। क्या कह रहा है, क्वेश्चन पढ़ते हैं। आर जो है यस के दाईं ओर बैठा है। अगर हम मान लेते हैं आर को अगर हम यहां पर बैठा देते हैं, आर को अगर हम यहां पर बैठा दें, ठीक है। अब कह रहा है यस जो है आर के दाईं ओर बैठा है, इसका दायां किधर, इसका दायां किधर, अगर हम इसका, इसका मुख इधर हो जाएगा, इधर सामने हो जाएगा, तो इसका दायां इधर हो जाएगा। और ये कह क्या रहा है क्वेश्चन में कि आर का मुख किधर है, आर का मुख पश्चिम में है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है अगर आर यहां पर जब तक नहीं बैठेगा तब तक उसका मुख पश्चिम में नहीं होगा, ठीक है। हम बैठाते हैं, गलत काम नहीं करेंगे भैया, जिसका जहां पर स्थान है उसको वहीं पर बैठाएंगे। इसको कहां पर बैठा देंगे हम, आर को पश्चिम की ओर मुख करके बैठा देंगे। यहीं पर बैठा है आर, ठीक है। कौन बैठा है, आर, पश्चिम दिशा में मुख करके, ठीक है। पश्चिम दिशा यही हुई तो मुख करके बैठा है, आर बैठा है, ठीक है। आर के जो दाएं हैं कौन है, यस है, मतलब यस आर के दाएं हैं। हम उसी बात को घुमा के कह सकते हैं कि आर के दाएं कौन, एस। अगर आर यहां पर बैठा है, अगर आर यहां पर बैठा है तो आर का दायां किधर, ऊपर। ऊपर कौन बैठेगा भैया, यहां पर यस बैठेगा। आप कोई भी नाम मान सकते हैं, यस बैठेगा। जो पश्चिम की ओर मुख करके बैठा है, मतलब कौन बैठा है पश्चिम की ओर मुख करके, एस बैठा है। तो अब देखिए भैया, अगर यहां पर आर हो गया, आर हो गया और आर और पी जब दोनों एक में खेलते हैं, आपको पता है जो दोनों साथी रहते हैं एक में खेलते हैं, क्या साझेदार हैं, तो आमने सामने बैठते हैं। कहाँ, आमने सामने। जो साझेदार रहते हैं वो आमने सामने बैठते हैं। तो यहां पर मामला क्लियर हो गया कि पी जो है यहां पर बैठेगा। इतनी बात क्लियर। आर के सामने क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा। एस के सामने क्या हो जाएगा अब, अब भैया जब तीन लोग बैठ गए, एक लोग का जगह खाली है, तो वहां कौन बैठेगा, जो बचा है वही तो बैठेगा, मतलब क्यू बैठेगा, ठीक है। क्यू को भी हम बैठा दिए। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है क्यू किस दिशा में मुख करके बैठा है। भैया इसका मुख किस दिशा में है, किस दिशा में है, ये कौन सी दिशा है, ऊपर वाली दिशा क्या हो जाएगी, उत्तर। क्या हो जाएगी, उत्तर। हमारा राइट आंसर क्या होगा, उत्तर। क्या हो गया भैया, उत्तर is the right answer. Option में नहीं है कोई बात नहीं, ऑप्शन नहीं है आप ऑप्शन बना लीजिएगा, उत्तर हमारा सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है।
सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हर एक क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए ये एसएससी ग्रेजुएट लेवल में पूछा गया था, आगे जो भी कराएंगे क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपके एग्जाम में पूछा जाएगा या फिर वो पहले पूछा जा रहा था, अब वो क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। ठीक है, थोड़ा सा चेंज रहेगा भाषा, थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज रहेगी, बस आपको क्वेश्चन वहां समझना है। क्या कह रहा है, चार खिलाड़ी, कौन भैया? चार खिलाड़ी पी क्यू आर और एस एक खेल के मैदान में इस प्रकार खड़े हैं। किस प्रकार खड़े हैं? चाहे जिस प्रकार खड़े हों। ठीक है, क्यू जो है पी के पूरब में है, क्यू जो है किसके पूरब में? पी के पूरब में। अगर हम पी को यहां पर बैठाएंगे तभी तो इसके पूरब में क्यू होगा। डायग्राम आप बना लीजिएगा, याद रखिएगा। ठीक है, क्यू के पूरब में कौन? पी। आर पी के दक्षिण में, आर जो है पी के दक्षिण में, पी के दक्षिण में कौन? आर। दक्षिण नीचे तो नीचे रख दे रहे हैं, कोई किसको रखेंगे? आर को रखेंगे। ठीक है, आर पी के दक्षिण में, पी के दक्षिण में कौन? आर। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। और यस पी के उत्तर में, यस जो है पी के उत्तर में, उत्तर किधर? ऊपर। आपको ऐसे पता है, लीजिए आप मानेंगे नहीं, बनवा के ही छोड़ेंगे। ऊपर क्या? उत्तर, नीचे क्या? दक्षिण, इधर पूरब पश्चिम। अब यहां से बताइए पी के उत्तर में कौन? पी के उत्तर में कौन? यस। फिर से यहीं से पढ़ दे रहे हैं आपके लिए। कह रहा है आर पी के दक्षिण में है, आर जो है पी के दक्षिण में, इतनी बात क्लियर। यस पी के उत्तर में, यस जो है पी के उत्तर में कौन? यस। लीजिए भैया, यस को अगर हम यहां बैठा दें तो बुरा तो नहीं लगेगा? काहे बुरा लगेगा भैया, बैठ यस रहा है, आपको काहे लगेगा? ठीक है, यस पी के उत्तर में बैठा दिए। यस क्यू की किस दिशा में है? मतलब यस जो है क्यू की, क्यू की किस दिशा में है? किसके? इस क्यू की किस दिशा में यस है? अगर यस को देखा जाए क्यू से, क्यू, क्यू पर अगर खड़ा होके अगर टॉर्च लेके देखा जाए यस को, ऐसे देखा जाए तो यस किस दिशा में नजर आएगा भैया? ये कौन सी दिशा है? ये बीच वाली दिशा, दिशा क्या है? देखिए ऐसे आप बनाएंगे तो ये उत्तर है, ये पश्चिम है। उत्तर और पश्चिम के बीच वाली दिशा क्या हो जाएगी? उत्तर पश्चिम हो जाएगी। क्या हो जाएगी भैया? उत्तर पश्चिम हो जाएगी। तो ये किस दिशा में है? उत्तर पश्चिम। किसके? क्यू के, क्यू के उत्तर पश्चिम दिशा में, यही तो पूछ रहा है। तो यस क्यू के, क्यू की किस दिशा में, के की बात एक ही है, क्यू की किस दिशा में है? यस तो आप क्या बताएंगे? उत्तर पश्चिम है ऑप्शन में, रहेगा काहे नहीं भैया, कहाँ है ढूंढ निकालो, ये है उत्तर पश्चिम हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। ये पश्चिम है भैया, ये उत्तर है। भूल गए थे क्या आप? नहीं भूलिएगा नहीं, नए हैं, सीखिए इसको, सीखिए। उत्तर पश्चिम आपका सही हो गया। क्लियर है मामला, समझ में आया? हाँ समझ में आया होगा, काहे नहीं समझेंगे भैया, इतनी मेहनत से आप पढ़ रहे हैं, इतनी देर से देख रहे हैं तो समझेंगे भी। ठीक है, क्वेश्चन आगे क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है यदि पी क्यू के 35 मीटर दक्षिण पश्चिम में है, यदि, लीजिए पहले हम डायग्राम बना दे रहे हैं, यहीं पर बना दें, और इसमें कह रहा है दक्षिण पश्चिम मतलब उपदिशा भी ले रहा है, तो हम उपदिशा भी बनाएंगे। ये क्या हो जाएगा आपका ऊपर उत्तर हो जाएगा, नीचे क्या दक्षिण पूरब और पश्चिम। इतनी बात क्लियर। ठीक है, आगे इसमें क्या उपदिशा में क्या हो जाएगा, ये, ये और ये, इसको आप बताएंगे, आप नहीं बताएंगे, चलो ना बताओ भैया, हम ही बता रहे हैं। ये उत्तर है, ये पूरब है, उत्तर और पूरब के बीच की दिशा क्या हो जाएगी, उत्तर पूर्व। ठीक है, यहां क्या हो जाएगा, पूरब और दक्षिण के बीच में दक्षिण पूरब। ठीक है, समझते जाइएगा, बहुत बेसिक है ये सब, समझिएगा। ये पश्चिम, ये दक्षिण, तो यहां पर क्या हो जाएगा, दक्षिण पश्चिम। यहां पर क्या हो जाएगा, उत्तर पश्चिम। चलो क्या कह रहा है, पी क्यू के 35 मीटर दक्षिण पश्चिम, मतलब इधर इस वाली दिशा में, इस वाली दिशा में कौन बैठा है, कौन बैठा है, यहां पर पढ़िए, पी क्यू के, क्यू के दक्षिण पश्चिम में कौन, पी है। अगर क्यू यहां बैठ रहा है तो पी कहां बैठेगा, ऐसे तिरछा बैठेगा यहीं पर, ऐसे यहीं बैठेगा। कौन बैठेगा, कौन बैठेगा, पी बैठेगा। पी को बैठा दिए, कितनी दूर, 35 मीटर, इस दूरी को 35 मीटर मान लेते हैं। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, आर क्यू के 35 मीटर दक्षिण पूरब में है। क्यू के दक्षिण पूरब में कौन है, आर है। कौन है भैया, आर है। समझिएगा बाबू, बहुत मेहनत से पढ़ा रहे हैं आपके लिए, दिन रात प्रयास कर रहे हैं कि बेहतर से बेहतर दिया जाए आपको। ठीक है, तो आप भी थोड़ा सा गौर से पढ़ेंगे। कौन है भैया, आर है। आर कहाँ है, दक्षिण पूरब में है। किसके, क्यू के। दक्षिण पूरब कहाँ, दक्षिण पूरब कौन है भैया आप बताइए, ये कौन सी दिशा है, दक्षिण पूरब, दक्षिण पूरब ही तो है, मतलब यहां कौन है, क्यू के, आर क्यू के 35 मीटर दक्षिण पूरब में है। भैया यहां पर नहीं, इसके नीचे दक्षिण पूरब यही तो होगा। और दूरी कितनी बनाएंगे, लगभग दूरी समान रखेंगे जब तक आपसे कहा ना जाए। कितना कह रहा है, 35 मीटर कह भी रहा है, तो मतलब जितनी दूरी ये उतनी ही दूरी ये, 35 मीटर ये भी हो गया। इतनी बात क्लियर है। ठीक है, दक्षिण पूरब भी बना दिए, दक्षिण पूरब में है वो। तो आर पी की किस दिशा में है? आर जो है यहाँ पर कौन बैठा है? आर बैठा है, ठीक है, आर बैठा है। कह रहा है तो आर पी की किस दिशा में है? किसके? आर जो है पी की, मतलब अगर पी से आप ऐसे देखेंगे, टार्च लगाकर, टार्च जलाकर देखेंगे अगर, तो ये आर किस दिशा में नजर आएगा पी से देखने पर? आप बताइए भैया, बहुत देर से बता रहे हैं आपको, बहुत देर से बता रहे हैं, ये कौन सी दिशा है? तो पूरब है। क्या है? पूरब। कि-, किस दिशा में है? क्या कहेंगे? पूरब दिशा में है भैया, पूर्व, पूर्व कहें चाहे पूरब कहें, ठीक है, पच्छू कह दें मतलब पश्चिम, ठीक है, समझिएगा गांव वाली भाषाओं में इसे कहते हैं, पच्छू जा भैया, दक्षिण जाओ, दक्षिण मतलब दक्षिण, ठीक है, ऐसे गांव वाली भाषा में इसे कहते हैं, ठीक है, समझ पाए आप? क्या हो जाएगा? पूरब। पूरब दिशा में कौन है? आर पी की, आर जो है पी की किस दिशा में है? पी की किस दिशा में है? तो किस दिशा में? तो पूरब दिशा में, ठीक है, मामला क्लियर, समझ पाए? आंसर क्या होगा? पूर्व होगा। चलो ठीक है, आगे क्वेश्चन देखते हैं। एसएससी स्टेनोग्राफर में पूछा गया था, सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है भैया। समय कितना हुआ, टाइम कितना हो गया वीडियो? सैंतालीस मिनट। चलिए भैया सैंतालीस मिनट की क्लास हो चुकी है, आपके लिए इतना बहुत है, ठीक है, इतनी क्लास हो चुकी है, सैंतालीस मिनट में आप भी थोड़ा सा ऊब गए होंगे, पानी वानी पी लीजिए, ठीक है, चाय वाय अगर मम्मी बनाई हो तो पी लीजिए, नहीं तो अगर कमरे पे अकेले हैं, रूम अगर लेके रहते हैं, पढ़ रहे हो, तो थोड़ा आप याद कर लीजिए। उस सर बताए थे ना कि बोरी को आप देख लीजिए, जो घर से आपकी माँ ने बांध कर भेजा है राशन पानी, उसको आप देख लीजिए, तब आप जाकर आपके दिमाग में ये आएगा कि हम पढ़ने के लिए आए हैं, ठीक है, फोन चलाने के लिए नहीं, शॉर्ट वीडियो देखने के लिए, चैट करने के लिए नहीं आए हैं। आप अपनी गर्लफ्रेंड से लगे रहते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है भैया, पढ़ना है, ठीक है। चलिए ठीक है, यहाँ तक हो चुका है, ये क्वेश्चन बचा है, आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में छापेंगे, ठीक है, हम आपका कमेंट देखेंगे, आपको बताएंगे कि इसका आंसर क्या है। अभी तक आप कमेंट जो भी किए हैं बहुत सही है, ठीक है, ऐसे ही आप पढ़ते रहिए और अपना, अपने माँ-बाप का, अपने परिवार का नाम ऐसे रोशन करते रहिए। कब, कब आपका नाम रोशन होगा? जब तक कि आप कहीं सेलेक्ट नहीं होंगे। जिसके चक्कर में आप छोड़ के क्लास जाते हैं ना, वो आपको छोड़ के चली जाएगी, ऐसे आप देखते रह जाएंगे। थोड़ा ज़्यादा गए हैं गहराई से, आप समझिएगा इस बात को, ठीक है। चलिए इसका आंसर दीजिएगा, क्वेश्चन अभी और बचे हैं और सारे क्वेश्चन आपको कराए जाएंगे।
सारा आंसर बताया जाएगा आपको, ठीक है। ये सातवीं क्लास थी, यहाँ तक हो चुका है। इसके बाद में एक वीडियो और रहेगी, उसमें दस क्वेश्चन रहेंगे, आपको सारे क्वेश्चन का आंसर बताना है यहाँ पर बोर्ड पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन उसके पहले आप सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। अगर आपको लगा हो कि हम कुछ सीखे हैं, कुछ समझे हैं, कुछ आपके लिए काम के लिए है, तो आप उसको चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम, जय हिंद।